हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel stock market zero nine M में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों बैंक निफ्टी निफ्टी दोनों का एनालिसिस करेंगे। एक चीज और बोलना चाहेंगे दोस्तों कि अगर हमारा चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं कर दिए हैं तो प्लीज कर दीजिए लाइक सब्सक्राइब, बेल आइकन भी जरूर दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिले और हमारा वीडियो जो है वो आपको सबसे पहले आप वॉच करें। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पे आपके सामने बैंक निफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट ओपन किया गया है। तो यहाँ पे बहुत अच्छा मार्केट रहा दोस्तों आज के दिन, बहुत बेहतरीन मार्केट बोलेंगे इसको, क्योंकि जैसा हमारा एनालिसिस था कल का लास्ट वीडियो में, आज के लिए वो एकदम सही जाते हुए आपको दिखा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा ये एक लाइन ड्रॉ था जो कि यहाँ पे रेजिस्टेंस का लाइन था और मार्केट यहाँ पे लास्ट टाइम यहाँ पे क्लोज किया था। मैंने बोला था कि अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट खुल के या गैप अप में यहाँ पे ओपनिंग होता है, फर्स्ट कैंडल में हम लोग कॉल में एंट्री लेंगे, और जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्केट किस तरीके से ऊपर जाते हुए आपको दिखाई दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये हमारा थर्ड टारगेट जो था बैंक निफ्टी में हिट करते हुए आसानी से दिखाया है, ठीक है, एकदम इजीली, कोई दिक्कत नहीं आया इसमें, कहीं भी ऐसा नहीं लगा कि यहाँ पर पुट लेना चाहिए, यहाँ पर पुट लेना चाहिए, ऐसा कहीं नहीं लगा, ठीक है। तो हमारा जो स्टॉप लॉस था वहाँ पे ट्रेल करते हम लोग चले गए और यहाँ पे एकदम हाई तक जा गए। जब मार्केट इस लाइन में, इस लाइन में यहाँ पे वापस टच किया इस लाइन को, तो अब हम लोग यहाँ पर एग्जिट किए मार्केट को, मार्केट से पुट कॉल के लिए। तो बहुत बेहतरीन यहाँ पे मार्केट रहा दोस्तों, बहुत बढ़िया। इससे अच्छा मार्केट तो हो ही नहीं सकता कि यहाँ पे ओपन करते के साथ जो है आपको फर्स्ट एक से डेढ़ घंटा में यहाँ पे इतना अच्छा मूव दे दिया मार्केट। तो चलिए अब बात करेंगे हम लोग इसी वीडियो में कि कल के दिन यानी कि ट्यूसडे के दिन बैंक निफ्टी कैसा बिहेव करेगा उसके बारे में भी देखेंगे, और इसके बाद हम लोग देखेंगे, वीडियो में बने रहेगा लास्ट तक, क्योंकि हम लोग बैंक निफ्टी के बाद जो है वो निफ्टी का भी एनालिसिस करने वाले हैं इसी वीडियो में पूरा डिटेल में, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो क्लोजिंग दिया है बैंक निफ्टी वो बहुत अच्छा क्लोजिंग आया है, 45,499 यानी 45,500 इसको बोल सकते हैं कि क्लोजिंग हमारा बैंक निफ्टी देते हुए दिखा है। एक तरह से देखेंगे दोस्तों कि यहाँ से जब मूव आया, मूव आने के बाद मार्केट थोड़ा सा करेक्शन लिया, उसके बाद बहुत काफी टाइम साइडवेज रहा, फिर एक बार नीचे यहाँ पे मूव देते हुए दिखा। तो ओवरऑल अगर यहाँ से यहाँ देखेंगे तो ये मूव एक बार आते हुए दिखा, यानी कि जो लोग यहाँ पर कॉल में पैसा बनाए वो लोग यहाँ पर पुट में भी पैसा बनाते हुए दिखे, लेकिन स्लो। कॉल वाले लोग बहुत तेजी से पैसा बनाए और पुट वाले थोड़ा सा स्लो पैसा बनाते हुए दिखे। और लास्ट का समय में यहाँ पे देख सकते हैं तीन कैंडल जो है एकदम मार्केट को ऊपर ले जा करके और यहाँ पे एकदम टॉप पे क्लोजिंग करते हुए मार्केट ने दिखाया है। तो ओवरऑल हम बहुत बहुत बढ़िया बोलेंगे इसको मार्केट को। चलिए हमारा लेवल क्या निकल के आ रहा है, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या निकल के आ रहा है, वो वो सब हम लोग यहाँ पे थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। ऊपर का थोड़ा सा लेवल देख लेते हैं दोस्तों कि अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करता है, इस लेवल को, यानी कि यहाँ पे आप देखिए इस लेवल को ब्रेक करता है तो कहाँ तक जा सकता है, तो उसका लेवल नहीं ड्रॉ किया गया है, हम लोग आपके सामने लाइव ड्रॉ कर देंगे, इसीलिए हम लोग इसका लेवल छोड़े थे दोस्तों। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा मार्केट इस लेवल पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे रुकने की कोशिश किया था, तो पहला टारगेट जो आएगा बहुत ईजिली अचीव करते हुए मिलेगा 45,800 का। ये टारगेट हम लोग को मिलेगा दोस्तों कि अगर आज का जो हाई है वहां से मार्केट निकल जाता है, इस लेवल से अगर मार्केट निकल जाता है तो ये लेवल आसानी से मिलेगा जो कि है पैंतालीस का लेवल आसानी से आपको मिल सकता है आने वाले समय में। चलिए और देखते हैं कि क्या लेवल निकल के आ रहा है। अगर इसके ऊपर मार्केट निकलता है तो थोड़ा सा इसके लिए हम लोग को बैक जाना पड़ेगा थोड़ा बढ़िया लेवल समझने के लिए कि लेवल जो आ रहा है वो क्या निकल के आ रहा है। एक और लेवल आ रहा है दोस्तों इस जगह पे, जो कि बहुत बढ़िया लेवल है। ये भी हमारा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मार्केट जो है बहुत देर यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था, यहाँ पे सपोर्ट लिया था, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था। तो ये मार्केट एक रेजिस्टेंस का काम करेगा जो कि है forty six thousand, forty six thousand zero seven five. ये भी एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो हमारा जो सेकंड टारगेट आएगा वो यही लेवल आएगा। चलिए अब हम लोग डिटेल में देख लेते हैं थोड़ा सा चार्ट को जूम करके कि क्या हमारा लेवल निकल के आ रहा है कॉल की तरफ। अगर मार्केट यहाँ से ब्रेक करता है दोस्तों तो मैं कॉल में इंटरेस्टेड रहूंगा। यहाँ से ब्रेक करके एक चीज आप ध्यान रखिएगा दोस्तों कि ये लाइन के ऊपर मार्केट सस्टेन करना चाहिए। ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूँ कि कल का जो पांच मिनट का कैंडल है यहाँ से इस तरीके से ओपन हो और ठीक है ग्रीन कैंडल हो, यहाँ पे ओपनिंग क्लोजिंग दे दे एकदम टॉप पे और आप यहाँ पे कॉल में एंट्री कर जाओ, इस तरीके से नहीं होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे मार्केट में आप वेट एंड वॉच करिएगा, मार्केट को इसके ऊपर तीन चार कैंडल बनने दीजिए, उसके बाद इस लाइन को जो है वो कैंडल को छोड़ने दीजिए, यानी कि लीव करने दीजिए। नीचे की तरफ से कोई भी तरीके से इस लाइन में टच नहीं होना चाहिए कैंडल, ठीक है। तब अगर ऐसा होता है जैसे कि मान के चलिए कि पांच मिनट का जो कैंडल है पहला इस तरीके का बना, दूसरा कैंडल इस तरीके का बना, ठीक है, और तीसरा कैंडल इस तरीके का यहाँ पर बना, तब यहाँ पे हम लोग कॉल में एंट्री लेंगे। ये दोनों का कैंडल देखिए दोस्तों, इसका बॉटम से इस लाइन से कोई लेना देना नहीं है, यानी कि इससे ऊपर क्लोजिंग करते हुए दिखा और ओपनिंग भी इसके ऊपर, तब हम लोग यहाँ पे जो है कॉल में एंट्री करेंगे, जो हमारा आसानी से ये टारगेट मिलेगा जो कि है forty five thousand eight hundred। यहाँ से तीन सौ पॉइंट का आपको मूव आसानी से मिलेगा। दूसरा क्या मूव मिलेगा, दूसरा यहाँ से तीन सौ पॉइंट और आगे जाएंगे हम लोग, यहाँ से दो सौ पॉइंट और आगे जाएंगे जो कि है फोर्टी सिक्स थाउजेंड का हमारा जो टारगेट है वो आसानी से यहाँ पे अचीव करते हुए आप देख सकते हैं कॉल में, ठीक है। ये रहा हमारा दोस्तों फ्लैट खुलने के केस में। अगर मार्केट गैप अप खुल जाए, बहुत लोगों को क्वेश्चन होता है कि सर अगर गैप अप खुल गया तो क्या करेंगे, तो गैप अप के केस में दोस्तों हम लोग कॉल ही लेंगे, ठीक है। गैप अप अभी मार्केट ठीक ठाक दिख रहा है, बहुत बढ़िया दिख रहा है, नीचे की लेवल से बहुत अच्छा आ रहा है। यहाँ पे जितना मार्केट को समय बिताना था समय बिता दिया, अब यहाँ से ब्रेक करेगा तो और ऊपर हम लोग जाते हुए मार्केट में देखेंगे। अगर आपको यहाँ से इस लेवल को ध्यान रखिएगा दोस्तों, इस लेवल से ऊपर अगर गैप अप मिलता है, यहाँ पर इस तरीके का ग्रीन कैंडल आपको गैप अप मिलता है, तो यहाँ से हम लोग कॉल लेंगे, जो कि हमारा टारगेट रहेगा फाइनली टारगेट 46,100 तक का हमारा टारगेट जो है वो निकल के आ रहा है। तो ये आसानी से आपको मिल सकता है कि अगर मार्केट यहाँ से गैप अप हो जाए तो हम लोग यहाँ से कॉल में इंटरेस्टेड जरूर रहेंगे, और आपको भी दोस्तों मैं बोलूंगा कि यहाँ से कॉल में इंटरेस्टेड आप भी रह सकते हैं। मैं तो जरूर रहूंगा यहाँ से कॉल में इंटरेस्टेड अगर इस लेवल के ऊपर मार्केट निकलता है तो बहुत ईजी ट्रेड मिलेगा। अगर मार्केट अब बात करते हैं कि यहाँ से करेक्शन ले, क्यों करेक्शन का बोल रहे हैं दोस्तों, क्योंकि मार्केट देखिए यहाँ से ऑलरेडी है हज़ार पॉइंट, यानी कि हम लोग यहाँ पे मेजरमेंट लगाते हैं तब हम लोग को कैलकुलेट होगा ऑलरेडी कि लो लेवल से थोड़ा सा चार्ट को नीचे करते हैं ताकि आपको एग्जैक्ट पॉइंट मिलेगा। यहाँ पर देखिए इसको लिए हम लोग मेजरमेंट को यहाँ से लेकर के और ये टॉप को हम लोग ड्रॉ करते हैं एग्जैक्ट। अब देख सकते हैं दोस्तों करीब करीब बारह पॉइंट जो है मार्केट यहाँ से दो दिन में मूव आपको दिखा दिया है, 1235 पॉइंट, यानी कि लगभग पौने तीन परसेंट के आसपास जो है इस जगह पे आप देख सकते हैं कि हम लोग को यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो मूव है इस लेवल से लेवल लेवल तक मिल चुका है। तो लाजमी है कि थोड़ा सा करेक्शन मार्केट ले सकता है, ऐसा कुछ ये जरूरी नहीं है कि मार्केट यहाँ से और ब्रेक करके ऊपर ही जाते रहेगा। तो उसके लिए भी हम लोग यहाँ पे लेवल बात कर लेते हैं कि आपको आप फंसे ना टॉप लेवल पे जा करके, ठीक है। तो उसका भी हम लोग बात कर लेंगे यहाँ पे कि पुट कब लेना है। तो मार्केट सिंपल है दोस्तों कि यहाँ से फ्लैट खुलने के बाद नीचे की तरफ चलता है और ये लाइन देखिए दोस्तों, जब मार्केट यहाँ से ऊपर जा रहा था तो यहाँ पे रिटेस्ट करके ऊपर गया, फिर इसी लाइन को रिटेस्ट करके ऊपर गया और यहाँ पर भी रिटेस्ट करके ऊपर गया, यानी कि ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है हम लोग को पुट लेने के लिए। यानी कि 45,320, अगर मार्केट 45,320 को ब्रेक करता है किसी भी एंगल से तो हम लोग यहाँ पर पुट में इंटरेस्टेड रहेंगे। जैसा कि आपको मैंने बताया दोस्तों, यहाँ से फ्लैट खुलने के बाद अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक कर देता है, इस लेवल को, तो यहाँ पे पुट में इंटरेस्टेड रहूंगा। पहला टारगेट आसानी से मिलेगा जो कि है 45,110 का। दूसरा टारगेट भी आपको आसानी से मिलेगा दोस्तों forty four thousand, forty four thousand eight hundred sixty का, ये भी टारगेट मिलेगा। तीसरा टारगेट हमारा जो आ रहा है निकल के वो आ रहा है 44,550 का। ये तीन टारगेट के लिए हम लोग कामकाज करेंगे। बहुत तेजी से मार्केट इस लेवल में, इस जोन में आते हुए आपको दिख सकता है अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करता है तो। लेकिन मैं एक ही चीज बोलूंगा दोस्तों कि यहाँ से अगर आप पुट में एंट्री लेते हैं तो थोड़ा थोड़ा जो प्रॉफिट है यहाँ पर बुक करते चलना है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे आप ले लिए हैं पुट और पूरा लास्ट तक जाने के लिए आप वेट कर रहे हैं, मार्केट यहीं से रिवर्स हो गया, फर्स्ट सेकेंड सपोर्ट से मार्केट वापस चला गया या फर्स्ट सपोर्ट से चला गया। तो जैसे आपका फर्स्ट सपोर्ट मार्केट आता है यहाँ पे आपको बुक कर लेना है प्रॉफिट। एक काम और कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ईजी तरीका मैं बता रहा हूँ प्रॉफिट लेने का। देखिए मान के चलिए कि आप यहाँ से इसको लाइन को ब्रेक करने के बाद यहाँ पे पुट में एंट्री लेते हैं तो अपना 100% जो पोजीशन है यहाँ पर सेल कर दीजिए इस लेवल पे। फिर क्या करिए, मार्केट अचानक से यहाँ से भी कंटिन्यू इस तरीके से नीचे नहीं जाएगा। मार्केट क्या करेगा कि इस लेवल को ब्रेक करने के बाद यहाँ थोड़ा सा इस तरीके का वेट करेगा और कोशिश करेगा कि ऊपर जाए। लेकिन अगर फिर इससे ये लेवल ब्रेक होता है तब यहाँ पे मैं पुट में इंटरेस्टेड फिर से रहूंगा 100% क्वांटिटी के साथ। फिर इस लेवल तक मैं जाऊंगा, यहाँ पे पूरा 100% क्वांटिटी जो है बेच के और यहाँ पे प्रॉफिट ले लूंगा। फिर यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा टाइम बिताएगा और इसको ब्रेक करता है दोबारा, तब मैं फिर से टारगेट लूंगा, यहाँ पर फिर से एंट्री लूंगा और इस लेवल तक जाऊंगा जो कि है forty five, four thousand five hundred fifty. इस तरीके से करने से दोस्तों क्या होगा कि यहाँ पे आपका 10 पॉइंट जाएगा, यहाँ 10 पॉइंट जाएगा, यहाँ 10 पॉइंट जाएगा, कोई बात नहीं, ये 10 पॉइंट छूटता है छूटने दीजिए, लेकिन आपका प्रॉफिट यहाँ पे सेफ हो जाएगा। अगर इसको ब्रेक करता है तो आपका जो प्रॉफिट है यहाँ पर सेफ हो जाएगा, अगर इसको ब्रेक करता है तो आपका प्रॉफिट यहाँ पे सेफ हो जाएगा। यानी कि आपका मार्केट यहाँ से अगर आप निकलता है तो मार्केट ऐसा नहीं करेगा कि आप यहाँ इस लेवल तक आए पुट में और यहाँ से मार्केट रिवर्स हो गया, जो भी आपका यहाँ से यहाँ तक प्रॉफिट आ रहा था वो सारा मार्केट लेके चला गया। इस तरीके से नहीं होगा दोस्तों आपके साथ। बहुत लोगों के साथ ये कंप्लेन आता है कि इसको कैसे कंट्रोल करें सर, प्रॉफिट तो आता है लेकिन हम लोग ले नहीं पाते हैं। बहुत ट्रेडर का है, हो सकता है आप ये वीडियो देख रहे हैं आपका भी यही प्रॉब्लम हो कि मार्केट यहाँ तक आया और आपका प्रॉफिट आ रहा है यहाँ पे पाँच हज़ार रुपया, लेकिन आप यहाँ पे क्या किए कि इस लेवल तक जाने के लिए ये पाँच हज़ार को रोक के रोक के रखें और मार्केट यहीं से रिवर्स हो गया, उल्टा माइनस पाँच हज़ार यहाँ पे चलेगा। तो इस तरीके से बहुत होता है। तो यानी कि लेवल पे आए, यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट दोस्तों सेल कर देना है, ठीक है। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सेल करके आप वेट करिए, मार्केट फिर से ब्रेक करेगा, फिर से एंट्री लीजिए। ये चीज आपको करना पड़ेगा Option में अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो। मैं लिख करके देता हूं, अगर आपको ये चीज नहीं आता है मार्केट आपको पैसा नहीं देगा, ये चीज याद रखिएगा दोस्तों। चलिए अब हम लोग बात करते हैं गैप डाउन का। गैप डाउन का मैं मैंने बोल दिया कि अगर गैप डाउन इसके नीचे होता है तो यहाँ पे पुट में इंटरेस्टेड रहूंगा, simple as as it is, एकदम नॉर्मल है दोस्तों, इसमें कुछ सोचना ही नहीं है बैंक निफ्टी में, ठीक है। ये ओवरऑल ट्रेड है। चलिए अब वन डे का चार्ट देख लेते हैं कि आज का दिन जो कैंडल बना है निफ्टी का वो किस तरीके का बना है। जैसा कि मैंने बताया था दोस्तों, ये उम्मीद था मार्केट से कि इस तरीके का कैंडल आपको देगा। लास्ट दिन मैंने बोला था कि मार्केट ग्रीन कैंडल दे सकता है लेकिन ज़्यादा बड़ा नहीं देगा, इसके ऊपर मार्केट नहीं जाएगा। अब देख सकते हैं कि ये लाइन मैंने ड्रॉ किया, आप जाकर के मेरा वीडियो सॉरी आप जाकर के मेरा वीडियो देख सकते हैं, इस लाइन के ऊपर मार्केट नहीं गया है। आप एग्जैक्ट देख सकते हैं कि मार्केट इसी लाइन को टच किया और यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल दिया। मैंने आपको बोला था कि इस लाइन से शुरू हो सकता है कैंडल और यहाँ तक ऐसे जाते हुए बनते हुए आपको कैंडल दिख सकता है, green candle, as it is वही हुआ है। चलिए अब ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम लोग चलते हैं निफ्टी पे और निफ्टी का भी एनालिसिस करते हैं। तब तक आप एक काम कर सकते हैं, लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। जब तक आपके सामने चार्ट लग रहा है तब तक आप लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी जरूर दबा दीजिए। और अब हम लोग आते हैं निफ्टी के चार्ट पे। निफ्टी तो दोस्तों सॉरी यहाँ पे बैंक निफ्टी लग गया, फिर से यहाँ पे निफ्टी लगाना था, निफ्टी, ठीक है। निफ्टी का चार्ट पे आते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी जबरदस्त प्रॉफिट दिया है दोस्तों, आज जबरदस्त बोलेंगे इसको। निफ्टी में जो प्रॉफिट दिया है ना वो बैंक निफ्टी में आज नहीं दिया। जैसा कि आप देख रहे हैं ओपन हुआ, ओपन होने के बाद कंटिन्यू ऊपर गया है, कंटिन्यू आपको कहीं मौका नहीं दिया, कहीं ऐसा नहीं दिखाया कि मैं नीचे जा रहा हूँ, मार्केट जो है वो नीचे जा रहा है। एक तरफा जो मूव है कॉल में आपको निफ्टी में देखने को मिला है आज के दिन। तो बहुत जबरदस्त प्रॉफिट बना है दोस्तों कॉल में निफ्टी में। मैंने बोला था आपको लास्ट वीडियो में एज इट इज कि मार्केट अगर इस लेवल को जैसे ही क्रॉस करेगा, या तो फ्लैट खोल करके करे या गैप अप खोल करके करे, इस लेवल को भी मैंने बोला था यहाँ पे आपको कॉल में इंटरेस्टेड रहना है। और टारगेट भी देखिए दोस्तों, क्या मतलब क्या बोले अब आपको, आप खुद जाकर के वीडियो देखिए तब आपको समझ में आएगा। हमारा टारगेट जो था वो इस लेवल तक का टारगेट था दोस्तों, इस लेवल तक का। जा करके आप देखिए हमारा टारगेट भी मार्क किया गया है और लेवल भी सही सही बताया गया है। हमारा जो थर्ड टारगेट था वो एग्जैक्ट इस लेवल का था जहां पे मार्केट आज क्लोज हुआ है। देखिए थर्ड टारगेट, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एग्जैक्ट जो है इसी लेवल को मार्केट टच करते हुए दिखाई दिया है।
तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए कल का जो एनालिसिस है ट्यूसडे का वो करते हैं निफ्टी में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि क्लोजिंग तो टॉप पे हुआ है, यानी कि कल के दिन यहाँ से बहुत लोगों को लग रहा होगा कि मार्केट ऊपर ही जाएगा। ऑफ कोर्स दोस्तों जा सकता है, कोई इसमें बड़ा बात नहीं है, लेकिन उसका एक लेवल है। लेवल क्या है? लेवल ये निकल के आ रहा है जो कि है 21। इसको रट लीजिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है 21,780। ये लेवल के ऊपर निकलेगा तभी मैं यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड रहूंगा, अदरवाइज मैं कॉल में इंटरेस्टेड नहीं रहूंगा। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा दोस्तों कल के दिन, ठीक है। एक ही शर्त है, या तो गैप अप होके निकले या फिर फ्लैट खुलने के बाद निकले, तब मैं यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड रहूंगा। और कॉल का जो टारगेट रहेगा वो कहाँ तक निकल के आ रहा है, वो बहुत थोड़ा ज़्यादा ही टारगेट निकल के आ रहा है बड़ा, क्योंकि मार्केट ने आज बहुत अच्छा स्ट्रेंथ दिखाया है, नीचे के लेवल से जो है बहुत तेजी से रिकवरी आते हुए दिखा है मार्केट में। तो कल का दिन ही अगर मार्केट इस लेवल को निकाल देता है तो पहला तो टारगेट हमारा ये आएगा जो कि है 21,860 का लेवल। सेकेंड टारगेट ये निकल के आ रहा है जो कि है 21,950, ठीक है। राउंड अप में 950 लेकर के चलते हैं, ये हमारा सेकेंड टारगेट निकल के आ रहा है। तो बहुत अच्छा टारगेट है दोस्तों, इसके निकलते हैं हम लोग यहाँ पे कॉल में इंटरेस्टेड रह सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, या तो गैप अप से खुले या फिर फ्लैट खुले, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं पुट का। पुट कब लेना है? पुट इस स्विंग जो देख रहे हैं दोस्तों, मार्केट यहाँ से अगर फ्लैट खोलने के बाद नीचे की तरफ चलता है तो इसके इस लेवल से ऊपर जब तक मार्केट रहेगा हम लोग पुट के बारे में नहीं सोचेंगे और ना ही दिमाग लगाएंगे। जब तक मार्केट इस लेवल के नीचे आकर के फ्लैट खोलने के बाद यहाँ से नीचे ब्रेक कर देता है तभी हम लोग यहाँ पे पुट में इंटरेस्टेड रहेंगे और हमारा जो पहला टारगेट रहेगा वो आसानी से मिलेगा 21,550 का। ये पहला टारगेट आएगा। सेकेंड टारगेट हमारा आएगा 21,450 का। ये दो टारगेट हम लोग को आसानी से मिलेगा निफ्टी में, ठीक है। अगर मार्केट गैप डाउन हो जाता है, इस लाइन के नीचे गैप डाउन हो जाता है, तब भी हम लोग यहाँ पे पुट में इंटरेस्टेड रहेंगे। जो पहला टारगेट रहेगा सेम एज इट इज यही रहेगा 21,560 का, और सेकंड टारगेट जो रहेगा 21,450 का। ये दो टारगेट के लिए हम लोग काम करेंगे अगर मार्केट गैप डाउन हो जाता है। बहुत सिंपल टारगेट रहेगा दोस्तों, क्योंकि आज का मार्केट देखते हुए ये लेवल्स जो है वो ड्रॉ किया गया है, ठीक है। थर्ड टारगेट भी हमारा है, क्योंकि यहाँ पे एक छोटा सा गैप निकल के आ रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटा सा गैप निकल के आ रहा है, तो ये हमारा थर्ड टारगेट है जो कि 21,370 का। यानी कि ये टारगेट जो दिया गया है दोस्तों, आज का जितना गेन है ये सारा लॉस मतलब खत्म करने के लिए दिया गया है टारगेट। इसलिए क्योंकि अगर मार्केट बेरिश में मोड में आता है, मतलब फिर से करेक्शन लेने के मोड में आता है, तो यहाँ से जो गेन किया मार्केट उसको आधा यहाँ तक तो आराम से रिकवर कर सकता है। इस तरीके का पैटर्न हम देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ से जा करके इस तरीके का पैटर्न बनते हुए आपको दिख सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आया मार्केट, यहाँ से ऐसे निकल जाए, फिर या, या फिर यहाँ से ऐसे निकल जाए मार्केट, ठीक है। तो इस तरीके का पैटर्न मार्केट में दिखाई दे रहा है, ठीक है। कंटिन्यू ऊपर जाते हुए आपको मार्केट नहीं दिख सकता है, यहाँ से जरूर थोड़ा सा करेक्शन लेगा, या तो हमारा सेकंड टारगेट हिट कराएगा, फर्स्ट टारगेट या फिर सेकंड टारगेट, ठीक है। तो ये इस चीज पर ध्यान रखिएगा। अब आते हैं हम लोग वन डे का चार्ट पे कि निफ्टी में जो है वन डे का चार्ट कैसा बना है।
जैसा कि पाँच मिनट का चार्ट लग रहा था दोस्तों कि एक बड़ा कैंडल मेरे को दिखाई दे रहा है। मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बोला था कि एक बड़ा कैंडल यहाँ से ग्रीन बनते हुए दिखेगा, जो कि ये रेड लाइन को मैनेज करते हुए यहाँ पे दिखेगा, जो कि आप देख सकते हैं एज it is इस लाइन को यहाँ पे मैनेज किया और यहाँ पे जो है ग्रीन कैंडल बनते हुए आपको दिखाई दे दिया। बहुत बढ़िया कैंडल बना है दोस्तों। आने वाले समय के लिए हो सकता है कि यहाँ से और बुलिश आपको बैंक निफ्टी जो है वो दिखाई दे दे, क्योंकि बजट आ रहा है एक तारीख को। बजट के लिए हम लोग एक स्पेशल ट्रेडिंग बनाएंगे दोस्तों, ठीक है। बजट जो है वो आने वाला है कुछ ही दिनों में, यानी कि एक तारीख को। तो हम लोग कल जो है मार्केट खत्म होने के बाद बजट के ऊपर बातचीत जरूर करेंगे, ठीक है। वीडियो में बने रहिए, हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल में बने रहिए, लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.